हरी ओ हम लोग लोग ही टीटमेंट के बारे में पढ़ड़ाय थे तो आज हम लोग अनिलिंग प्रोसेस के बारे में पढ़ेंगे कि अनिलिंग क्या होता है और अनिलिंग का उध्य से क्या है अनिलिंग का कितना टाइप होता है उसके बारे में आज हम लोग अध्यान करेंगे तो अनलिंग मुख्यता दो परकार का होता है प्रोसेस अनलिंग और फुल अनलिंग तो पहले हम यह सिखते हैं कि अनलिंग होता क्या है तो जब हम किसी भी धात्वी पे कोई काम करते हैं तो उसके आंतरिक सरंचना में परिवर्ता ना जाता है बिरूपन हो जाता है उसके आंत्रीक सनंचना में जो आंत्रीक बल है प्रती बल है उसमें बिरूपन मन परिवर्तन हो जाता है तो उसी को गरम करके पुना सही आवस्था में लाने को हम लोग अनिलिंग बोलते हैं कि अनिलिंग को हम लोग ऐसे समझेंगे कठोर धातूं को ऐसे तपमान पर गरम किया जाता है जो उसके अंदर आय बिरूपन या आंत्रीक परतिवाल को समाप्त कर दे और इसके पाहँचात धातू को फिर धीरे-धीरे ठंडा किया जाता है इसी प्रोसेस को हम लोग में हाइपर युक्टेक्टवाइड एस्टिल को उसके क्रिट्कल टमप्रेशर तक मेन्स 6.50 इसी तक और हाइपर एक टिट्रवाइड एस्टिल को उसके निचले करंथीग ।ापमान से इंप हम लोग गरम करते हैं तो या तो हमारा हो गया आनिलिंग का हम लोग उधे से सम कम करना तो जो उसका कोठोरता होता है ज्यादा बढ़ जाता है फोर्जिंग करने से या और कोई प्रोसेस करने से उसका हाड़नेस बढ़ जाता है तो उसको हम लोग कम करते हैं अनिलिंग प्रोसेस से अंतरिक सरंचना में आई विक्रिती को समब्द करना उसके अंदर की प्लाव आजाता है उसके अंत्रिक्षन अंचनम में उसको हम लोग समाप्त करते हैं तिसरा नमबर ग्रेंच साइज को महीं करना ग्रेंच साइज के आप लोगों फूर इंग्रेंच साइज क्या होता है तो ग्रेंच साइज को महीं करना जो ग्रेंच साइज होता है उसको अगल ना नियां का फुन रोर्किंग करके योग बनाना इसका करने से क्या होता है कि जब हम सकते हो च्छ्छा करते हैं तो मुषय कर सकते तो उसको अनिलिंग के प्रोसेस से उसको पुना कोल्ड वर्किंग करके करने जोग बना दिया जाता है धलाई के समय पर अंदर रह गई गैसों को बाहर निकारना धलाई के अंदर जब हम किसी धातु का धलाई करते हैं उसको मिल्ट करके किसी सेप में हम जब उसको बनाते हैं तो उसके अंदर क discuss सेयरा जाती हैं जैसे की मुल्ता हैस्टरोजं ज़्यादा चाता है जो कि पोरौसीटी का वहांटा है वहां पर अगर मेटल को फिर किसी मसीनीर करन पर लेकर हम लोगं जाते हैं मसीनी करन करते हैं तो वहाँ मेटल टूट जाता है तो उसको तो उस जो फंसी वी गैस को बाहर निकालने के लिए भी हम लोग अनली प्रोसेस करते हैं